हेलो स्टूडेंट, आप सभी के लिए काफ़ी टाइम बाद फिर से प्रेजेंट हो चुका हूं एक यूनिवर्सिटी की नई वीडियो लेकर। इस वीडियो में हम जानेंगे बच्चों की जिन छात्रों का exam स्थगित हो चुका था उनके लिए क्या Kanpur University ने कोई नोटिस अभी तक निकाला है या नहीं निकाला है। हाल ही में जो आप लोग सभी लोगों को पता होगा कि बीएससी और Msc agriculture और बीडीएस और विषम सेमेस्टर के जो exam हाल ही में स्थगित हो गए थे, जिस पर मैंने वीडियो भी बनाया था, तो आप सभी लोगों ने comment किया था कि इस पर exam कब होंगे। तो हालांकि मैं इस पर अपडेट देता रहा हूँ, लेकिन फिर से बहुत सारे बच्चे हमारे पास comment करते हैं और उन बच्चों को मैं बताऊंगा कि जो लोग comment करते हैं कि आप फालतू के वीडियो क्यों बनाते हो जब तुम्हें एग्जैक्ट न्यूज़ की डेट नहीं पता है, यानी कि exam date नहीं पता है, तो आप वीडियो बना बना के हम लोगों को परेशान क्यों करते हो। तो आपको उन बच्चों को मैं बता दूं कि परेशान मैं नहीं कर रहा हूं, परेशान बच्चे सारे सारे लोग हो रहे हैं कि बच्चे बार बार comment करते हैं कि बार बार comment करते हैं कि सर प्लीज़ बता दीजिए इस पर exam date कब आएगी, कब नहीं होगा, exam होगा भी या नहीं होगा, इस पर प्लीज़ एक वीडियो बना दीजिए। तभी मैं वीडियो बनाकर आता हूँ, तभी मैं वीडियो प्रेजेंट करता हूँ आप सभी के लिए। आप लोग देख सकते हैं चैनल पर जाकर मैंने दो तीन दिन से यूनिवर्सिटी वीडियो अपलोड नहीं किया हूं, तो फाइनली काफ़ी बच्चों के डिमांड आ रहे थे, तभी मैंने ये वीडियो को फिर से पिक किया हूं। तो आप आज के इस वीडियो में आपको मैं बताऊंगा कि यूनिवर्सिटी exam के बारे में जो स्थगित हो गए थे उसके exam date क्या है और कब तक होने की संभावना है, पूरी जानकारी बताऊंगा। बस आपको चैनल को सब्सक्राइब कर देना है, वीडियो को लाइक करना है, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करना है। चलते हैं सीधा यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर, वहीं पर आपको पूरी जानकारी बताते हैं। तो बच्चों यहाँ पर हम यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर आ चुके हैं। तो बच्चों लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि Kanpur University ने जो हाल ही में exam को स्थगित किया था, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि सारे जो exam हुए थे स्थगित, उसके बाद से Kanpur University ने यहाँ पर नोटिस नहीं जारी किया है। मैंने आपको पहले भी बताया था कि exam फरवरी में होने तक की संभावना है, लेकिन Kanpur University अभी इसके बारे में कोई भी यहाँ पर इसके बारे में सनक ही नहीं रही, इसके बारे में कोई भी अपडेट ही नहीं निकाल रही है कि आखिर जो exam स्थगित हुए थे उन पर exam कब होगा और कब होगा या होगा भी या नहीं होगा। इसके बारे में मैंने हर हाल में पता किया है, यूनिवर्सिटी से भी पता किया तो उनका नंबर भी वहाँ पर कुछ लग नहीं रहा है, प्रॉब्लम आ रही है। वो बोल रहे हैं कि exam की जब डेट आएगी तो आपको पता चल जाएगा वेबसाइट पर। तो मैंने हर जगह से कंफर्म किया, लेकिन इसके बारे में डेट के बारे में कोई भी अपडेट नहीं मिली है। तो मैं फाइनली मैं अपने अकॉर्डिंग इसकी बात बता दूं कि आपका जो exam की डेट शीट है, जो नई exam date sheet फरवरी में ही आ जाएगी, इसमें आपको टेंशन लेने की बात नहीं है। हो सकता है फरवरी में ही इसकी जो exam date आ जाए, ये मैं हंड्रेड परसेंट नहीं बता सकता हूँ, अपने अनुमान के हिसाब से बता रहा हूँ। आपको बस एक काम करना है, आपको यहाँ पर होम पर आना है, Kanpur University की वेबसाइट पर आना है या टेलीग्राम पे आप आएंगे तो इस वेबसाइट का Link वहाँ पर मैं डाल दूँगा, तो डायरेक्ट वहां से जाकर आप इस वेबसाइट पर आ जाएंगे। तो यहां पर आपको नंबर्स मिल जाएंगे, कुछ यहां पर यूनिवर्सिटी नंबर दिए होते हैं या आपको नंबर्स यहां पर मिल जाते हैं, आप लोग यहां पर देख सकते हो। तो आप इस पर नंबर पर बार बार ट्राई करिए, हो सके तो कॉल लग जाए तो आप यहाँ से इनको संपर्क कर सकते हैं, इनसे बात कर सकते हैं कि सर हमारा जो exam कब तक होगा। और उसके बाद आप यहाँ पर इनको ईमेल भी कर सकते हैं। आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं इनकी मेल आईडी प्रॉपर आपको मिल जाएगी, तो इस पर आप मेल कानपुर यूनिवर्सिटी को भी कर सकते हैं। मेल कैसे करना है मैंने इस पर प्रॉपर वीडियो बना दिया है। वीडियो का लिंक वीडियो का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाकर के आप वहां से इसको इनको ईमेल कर सकते हैं। वीडियो कैसा लगा comment में आपको ज़रूर बताना है। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।